आज पुलिस की जनसुनवाई में एक दंपत्ति पहुँचा। दंपत्ति रायपुरिया थाना क्षेत्र की झकनावदा चौकी के अंतर्गत चंद्रगढ़ गाँव का था। इस दंपत्ति ने आरोप लगाया कि आज से करीब दो महीने पहले उनके घर पर चांदी और नकदी की चोरी हुई थी और जो पीड़िता है हंका पति बापू, उसने चोरों को भी देखा था, लेकिन दो महीने से झकनावदा पुलिस कोई कार्रवाई नहीं कर रही है, FIR नहीं कर रही है। मामले में भील पंचायत भी बैठी, जिसमें इनका कहना है फरियादियों का कि आरोपी ने कबूला, दंड देने की बात भी कही, लेकिन बाद में पलट गया। तो तस्वीर देखिए, ये एसपी ऑफिस झाबुआ पहुँचे थे ये दंपति और इन्होंने जो फरियाद लगाई पहले वो सुन लीजिए कि दोनों का क्या आरोप है।
मेरे यहाँ सर बारह आठ दो हज़ार चौबीस को चोरी हुई सर। तो मैंने मतलब बकरी लेकर आ रही थी तो मैंने देखे कि कांतू और मोहन और मड़िया मेरे घर से मैंने निकलते हुए भागते हुए देखा सर। मेरा नुकसान हुआ सर, अलमारी पूरी तोड़ के ने उसने मतलब ये ढाई किलो रकम थी वो निकाल ले गए और साठ हज़ार रुपए थे वो निकाल के लेके भाग गए सर। रिश्ते में सर मैं कांतू मेरा सगा जेठ और मोहन मेरा काकिया ससुर का लड़का और मड़िया भी मेरा काकिया ससुर का लड़का। मेरा मेरा नाम है अंका भुरिया, ग्राम चंद्रगढ़।
वहाँ पे एफ I R नहीं काटी पुलिस चौकी झकनावदा मैं एफ I R कराने गया तो तुम्हारी भील पंच में खुटवा लो मतलब ऐसा करके बोला। भील पंच में खुटने के बाद भी उसने अस्सी हज़ार रुपया कांतू और मोहन और मड़िया ने कबूला, खुट गया, फिर वापस बदल गया है। एस पी साहब से मिला, काफ़ी समय हो गया, इतने दिन क्या करा। मैंने बोला कि वो उसने बोला कि मैं निपटारा करवा दूंगा करवा दूंगा यूँ करके बोला चौकी प्रभारी ने। मेरा नाम बापू सिंह भुरिया।
इस पूरे मामले में फरियादियों का जो बयान है वो हमने आपको सुनाया। इस पूरे मामले में एक चीज है जिसको लेकर पुलिस को संशय है, वो बात यह है कि जिन पर ये आरोप लगा रहे हैं चोरी करने का, वो रिश्ते में जो पीड़िता है, आरोप फरियादी बता रही है अपने आप को, उसका जेठ लगता है। और पुलिस का यह कहना है कि इनका लंबे समय से जमीन विवाद चल रहा है। पुलिस को ये शंका है कि शायद जमीन विवाद के चलते इस तरीके के आरोप लगाए जा रहे हैं। लेकिन फिलहाल एसपी ने, एडिशनल एसपी जो आज जन सुनवाई ले रहे थे, उन्होंने इस पूरे मसले पर क्या कहा है?
देखिए, अभी आवेदिका द्वारा जो है आकर के शिकायत दी गई है। शिकायत में वास्तविक तथ्य क्या है इसके संबंध में मेरे द्वारा जो है चौकी प्रभारी को निर्देशित किया गया है कि मामले के संबंध में संज्ञान लें और इस पर जो भी वैधानिक कार्रवाई होती है तत्काल रूप से उस पर करें।
तो इस पूरे मामले में हमने जो फरियाद लेकर जनसुनवाई में आए थे उनका पक्ष सुनाया, पुलिस का क्या कहना है वो सुनाया, आपको वजह भी बता दी कि शायद पुलिस को ये शंका है। ये अब जांच का विषय है, हम कुछ नहीं कहेंगे कि क्या सही है क्या गलत है।
दोनों चीज़ें हो सकती हैं, हो सकता है चोरी हुई हो, ये भी संभव है कि जो पुलिस को शंका है वो हो सकता है। लेकिन जो भी हो, इस पूरे प्रकरण पर पुलिस को जल्दी निराकरण करना चाहिए, क्योंकि न्याय चाहे किसी को मिले, देरी से अगर मिलता है तो वो न्याय नहीं होता।